राजधानी Delhi में देर शाम को तेज हवा चलने और आंधी चलने से बड़ा हादसा हो गया। Delhi के बुराड़ी क्षेत्र में इब्राहिमपुर यमुना पुश्ता सड़क पर तेज हवा में बड़ा सफेदे का पेड़ गिर गया। स्कूटी पर सवार सड़क से गुजर रहे तीन युवक पेड़ के नीचे दब गए, जिससे एक की मौके पर ही मौत हो गई और दूसरे शख्स ने इलाज के दौरान अस्पताल में दम तोड़ दिया और तीसरे शख्स का इलाज चल रहा है। पुष्पेंद्र नाम का 24 साल का युवक इब्राहिमपुर में खेतों में ट्यूबवेल पर नहाकर वापस घर की तरफ लौट रहा था। इस दौरान अचानक तेज हवा का झोंका आया और एक भारी भरकम बड़ा सफेदे का पेड़ उनके ऊपर गिर गया, जिससे स्कूटी पर सवार दोनों युवकों में से पुष्पेंद्र की मौके पर ही मौत हो गई और दूसरे घायल को नजदीकी अस्पताल में ले जाया गया है, जहां उसने भी दम तोड़ दिया। पुलिस ने स्कूटी को भी कब्जे में ले लिया है। स्थानीय निवासियों का कहना है कि यहां सफेदे के बड़े-बड़े पेड़ नीचे से गले हुए हैं और साथ ही सफेदे के पेड़ों की जड़ों में भी आग लग गई है। वन विभाग इस आग पर कोई कार्रवाई नहीं करता और जर्जर हो रहे पेड़ों को भी नहीं हटाया, जिसके कारण हादसों का डर बना हुआ है।
भाई मैं तो यहाँ रोज आता हूँ, ये रोज है ना पेड़ यहाँ आग लग रही थी परसों से, और ये पेड़ जो है गले हुए हैं यहाँ नीचे तक चढ़ते हैं, ये अपने पता ना गले हुए हैं या अंदर ये गिरने वाले हैं क्या बहुत से पेड़ यहाँ। तो वन विभाग वाले यहाँ देखते नहीं क्या चीज़ है क्या नहीं है। अब मान लिया हम भी यहाँ मर सकते हैं, जो भी चीज़ है भाई सब जाओ है यहाँ पे जो भी चीज़ है।
क्या हुआ था अब क्या हुआ?
अब जो है तीन बंदे थे यहाँ पे, इनमें तीन बंदों में तो दो तो डेथ हो गई, दो की तो एक तो हॉस्पिटल में डेथ हो गई, एक यहाँ बताया किसी ने, एक ही यहाँ हुई है मौके पे, यो है ही। तो ये पेड़ गिरने से जो एकदम ही आए हुए थे, पेड़ ऊपर से गिरा है ना, गड़ा हुआ पेड़ था, आंधी से गिरा है जैसे भी गिरा है, और अपने एकदम इसके सिर पे गिरा है, फिर ये मर गया।
तो ये हुआ जी, हम इधर से आ रहे थे और देखा कि अभी कुछ दो या चार मिनट के लिए आंधी आई थी। उधर से तीन लड़के स्कूटी पे आ रहे थे, वो जैसे ही गुजर रहे थे वो पेड़ था कमजोर हुआ था, पेड़ों में आग लगा देते तो उनकी जड़ें कमजोर हो गई है, वो पेड़ डायरेक्ट उनके ऊपर गिरा है। स्कूटी पे तीन बंदे थे, केशव नगर के बता रहे बंदे, जिसमें कि एक ऑन the spot dead हो चुका है और दो को हॉस्पिटल लेके गए हैं जिनकी हालत सीरियस है।
तो यहाँ से गुजरना कितना?
यहाँ पे बहुत खतरनाक है जी, ये पेड़ों में आग लगा देते हैं, इधर झाड़ियों में आग लगा देते हैं, तो ये पेड़ जो है बिल्कुल कमजोर हो रखे हैं।
वहीं सड़क के बीचों बीच पेड़ गिरने से इस रोड के दोनों तरफ लंबा जाम लग गया। सूचना मिलने पर पहुंचे वन विभाग के कर्मचारियों ने पेड़ हटाने का काम शुरू किया और काफी मशक्कत के बाद देर शाम तक पेड़ को यहां से हटाया जा सका, जिसके बाद आवाजाही शुरू हो सकी। बहरहाल बीते दिनों Delhi में आई तेज आंधी में भी यहां एक के बाद एक कई पेड़ गिरे थे। Delhi से अनिल कुमार, punjab kesari tv.